नमस्कार, स्वागत है आपका My Jyotish में। सपने हर व्यक्ति को आते हैं। सपना आना एक आम बात है। कई बार तो ऐसा होता है कि हम सपने देखकर याद रखते हैं और कई बार हम भूल जाते हैं। कभी-कभी सपने को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। कई बार तो व्यक्ति सपना देखने के बाद चौंक उठता है। लेकिन क्या आपको पता है कि जो हम सपने में देखते हैं, सपने में जो भी हम चीज़ें देखते हैं वो भविष्य की ओर संकेत देती है, जो हम लोग नहीं जान पाते हैं, लेकिन सपना जानने की जिज्ञासा रखते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार कुछ जीव जंतु को सपने में देखना बहुत अशुभ माना जाता है। तो आइए हम जानते हैं कि वो कौन-कौन से जीव जंतु हैं जिन्हें सपने में देखना अशुभ माना जाता है। स्वप्न शास्त्र के अनुसार खतरनाक जंगली जानवर को सपने में दिखाई पड़ना बहुत ही अशुभ माना गया है। यदि आप सपने में किसी खूंखार जानवर को देखते हैं तो यह सेहत से जुड़ी गंभीर परेशानी होने की संकेत देता है। सपने में अगर किसी जंगली जानवर ने आपके ऊपर हमला कर दिया है तो किसी बड़ी समस्या की ओर संकेत देता है। आने वाले समय में माता-पिता को परेशानी हो सकती है या किसी करीबी से धोखा मिलेगा। सपने में बिल्लियों को देखना भी अशुभ संकेत माना जाता है। यदि आप सपने में काली बिल्ली देखते हैं या फिर बिल्लियों को लड़ते हुए देखते हैं तो यह संकेत आपके मित्रों से झगड़ा करने का संकेत माना जाता है। सफ़ेद बिल्ली देखने से धन की हानि होती है। यदि आप अपने सपने में खटमल देखते हैं तो ये शुभ संकेत नहीं है। सपने में खटमल देखने से आपको अपने कार्य क्षेत्र में कठिन संघर्ष करनी पड़ेगी। सपने में चमगादड़ देखना बिल्कुल ही अशुभ माना जाता है। कहा जाता है कि यह नकारात्मक शक्तियों का आभास कराता है। यदि आपने सपने में टिड्डी दल देखा है तो सतर्क हो जाइए, क्योंकि यह व्यापार में हानि का संकेत देता है। यदि आपको ऐसा सपना आए तो व्यापार के सभी निर्णय सोच समझ कर लें। स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आपको सपने में कई सारी चींटियां दिखती हैं तो ये अशुभ संकेत देता है। आपके जीवन में समस्याएं घिरने का संकेत है ये। सपने में अगर आपको सांप या फिर नेवला की लड़ाई दिखे तो समझ जाइए कोर्ट कचहरी के मामलों में फंसने की ओर संकेत कर रहा है।